नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि किसान साथियों आपको पता है कि जो आने वाला सीज़न है खरीफ सीज़न का है और अधिकतर क्षेत्रों में सोयाबीन का कोई विकल्प अवेलेबल नहीं है। कहीं की ज़मीन ऐसी है तो कहीं की जलवायु यानी बरसात ही ऐसी होती है कि वहाँ पानी की कमी ही महसूस होती है हमेशा। वाटर लेवल भी कम है, इस हिसाब से वो सोयाबीन को छोड़कर दूसरी फसल लगा ही नहीं सकते। जहाँ कहीं पर ज़मीन अच्छी है, वाटर लेवल भी अच्छा है और वो यदि अलग फसल लगाते हैं मक्का वगैरह ज्वार, तो वहाँ पर जो नील गाय का आतंक है वो भयंकर है, जिसके कारण किसान साथियों वहाँ के भी किसान जो मजबूर हुआ सोयाबीन की फसल लगाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करें कि लगातार सोयाबीन की फसल जो घाटा दे रही है उसकी पूर्ति हम कैसे कर सकते हैं, वो भी सोयाबीन की फसल लगा कर ही। जैसा कि किसान साथियों, जिस प्रकार से एक बिजनेसमैन किसी भी बिजनेस को सफल बनाने के लिए वो बहुत सारी तैयारियां बिजनेस का जो स्ट्रक्चर है उसको खड़ा करने से पहले ही तैयार कर लेता है। जैसे कहे कि उसकी कार्यशील पूंजी कितनी है, उसको कच्चा माल कहाँ मिलेगा, पक्का माल वो कहाँ एक्सपोर्ट करेगा, इस प्रकार की वो तैयारियां करता है। ठीक इसी प्रकार से हमें अपने फसल लेने के लिए उससे अच्छा उत्पादन लेने की बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ती है। जैसे बिजनेस में जोखिम है कि माल का उठाव होगा कि नहीं होगा, उसकी क्वालिटी अच्छी बनेगी तो लोगों को पसंद आएगी कि नहीं आएगी, इस प्रकार संघर्ष करना पड़ता है उसे। ठीक इसी प्रकार भी किसान को रोगों, कीटों से और मानसून के प्रति संघर्षशील रहना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपनी तरफ से पूरी तैयारी हम कैसे करें ताकि यदि अनुकूल परिस्थितियाँ रही तो हमें सही परिणाम मिले, अच्छा उत्पादन मिले। तो किसान साथियों, सबसे पहला काम करना है आपको अच्छी वैरायटी का चुनाव करना है, और चूँकि वैरायटी का चुनाव कहीं ना कहीं आगे जाकर आपको अच्छा लाभ दे सकता है, क्योंकि किसी ने कहा है कि सुबीजम जायते सुफलम, यानी अच्छा बीज अच्छी किस्म ही अच्छी फसल की पैदावार देगा। और इसके लिए हमें ऐसी वैरायटी का चुनाव करना है किसान साथियों जो हमारे क्षेत्र के लिए अनुकूल हो, जो हमारे खेत की मिट्टी के लिए अनुकूल हो, साथ ही जो रोग रोधी और कीट रोधी प्रतिरोधी किस्म हो, ताकि जो हमारी उत्पादन लागत आए वो कम आए। उत्पादन लागत यदि कम आएगी, फसल अच्छी होगी तो निश्चित रूप से हमें अच्छा खासा लाभ होगा। किसान साथियों, वैरायटी का चुनाव करने के बाद उस वैरायटी का बीज हमें प्राप्त करना है, वो भी विश्वसनीय स्थान से या विश्वसनीय किसान से या जो सोयाबीन रिसर्च सेंटर है, अनुसंधान केंद्र है उनसे। यदि किसी प्रकार से हमें गलत बीज मिल गया और बाद में यदि हमारे उत्पादन में कुछ गड़बड़ हुई तो हम उस वैरायटी को दोष न दें, क्योंकि यदि बीज ही गलत है तो फल कैसे सही होगा। इसलिए हमें अच्छे विश्वसनीय स्थान से इस बीज को लेना है। किसान साथियों, बीज लेने से पहले आप अंकुरण टेस्ट कर लें तो बहुत ही अच्छा है और अंकुरण टेस्ट करने की केवल 10 मिनट की प्रक्रिया है किसान साथियों, जो विश्वसनीय है, मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल पे बता रखी है और आई बटन और जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर मैं लिंक दे दूँगा। आप उस तरीके से किसी भी प्रकार की वैरायटी का बिना किसी अतिरिक्त चीज़ के आप 10 मिनट में उस बीज का 100 परसेंट जर्मिनेशन चेक कर सकते हैं और वो हमेशा सटीक रहता है। ये कृषि वैज्ञानिकों द्वारा ही तैयार किया गया किसान साथियों, कोई मेरा नहीं है, लेकिन मैंने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जानकारी शेयर की है, तो जर्मिनेशन के लिए आप वो वीडियो देख सकते हैं। किसान साथियों, बीज हमें मिल गया, उसका अंकुरण हमने देख लिया, तो अब हम आते हैं उस स्ट्रक्चर की ओर जो कि सबसे महत्वपूर्ण है और वो है खेत की तैयारी। जैसा कि किसान साथियों, मैं आपको हमेशा बताते आया हूँ कि खेत की मिट्टी के हिसाब से, यानी जितनी उसमें ताकत होगी उतना ही अच्छा वो प्रोडक्शन देगी। इसलिए आपको अपने खेत की मिट्टी को सबसे पहले यदि आपने तीन साल तक उसे गहरी जुताई नहीं करवाई है उसकी तो करवा लीजिए और महीना दो महीना उसको पड़े रहने दीजिए, फिर पाटा चला लीजिए कर उस मिट्टी को भुरभुरी कर लीजिए। और यदि आपके पास गोबर की खाद अवेलेबल है तो आप बुआई से पंद्रह से बीस दिन पहले उसे खेत में मिल बिखेर कर अच्छी तरह से मिला दीजिए। और यदि आपके पास जो देसी खाद अवेलेबल नहीं है और यदि आपके पास सिंचाई का पानी हो तो गर्मी के सीज़न में आप उसमें किसान साथियों ढेंचा वगैरह की फसल हरी जो खाद होती है वो लेकर भी आप अपने भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ा सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखिए किसान साथियों, हमेशा आपको मिट्टी की जांच करानी है। तीन वर्ष में या चार वर्ष में एक बार मिट्टी की जांच अवश्य कराएँ और कौन-कौन से पोषक तत्वों की कमी है इस बात की यदि आपको जानकारी हो जाएगी तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा। कहीं ना कहीं आप जाके फर्टिलाइज़र में उन खादों का प्रयोग कम करेंगे जो आपके खेत में पहले से ही अवेलेबल है, जो पोषक तत्व, तो निश्चित रूप से आपकी जो उत्पादन लागत है वह कम आएगी। अब बात कर लेते हैं बुआई का सही समय। तो किसान साथियों, जैसा कि हमारे यहाँ पर जो मानसूनी सीज़न है वो जून से लगे सितंबर तक रहता है और यदि पंद्रह जून से पंद्रह जुलाई के मध्य बारिश हो जाती है तो इस हिसाब से हमें इसकी बुआई करनी है। लेकिन किसान साथियों, यदि लेट बुआई होती है तो हमें जो जल्दी आने वाली वेराइटियाँ है उसकी बुआई करनी है। साथ ही हमें अपने खेत की मिट्टी के हिसाब से, अपनी खेती की ज़मीन के हिसाब से दो से तीन प्रकार की वेराइटियों की बुआई करनी है। जल्दी आने वाली वेराइटी, मध्यम समय में पकने वाली वेराइटी और लेट समय में आने वाली वैरायटी, ताकि जोखिम कम से कम रहे। किसान साथियों, इस प्रकार से आपको तैयारी कर लेनी है बीज तक की। और फर्टिलाइज़र की बात करें किसान साथियों तो अपने वीडियो के माध्यम से हमने आपको बता रखा है पिछले वीडियो में कि कौन कौन से फर्टिलाइज़र के माध्यम से आप अपने खेत में पोषक तत्वों की पूर्ति कर सकते हैं। मंजिल एक है, रास्ते अनेक हैं किसान साथियों, तो आप उस मंजिल पे जिस रास्ते से आपको सुगम लगे, सरल लगे, आसान लगे, उस रास्ते से जाना है। यानी कि जो मुख्य पोषक तत्व हमारे खेत में आवश्यक हैं सोयाबीन की फसल के लिए, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, सल्फर, इनकी पूर्ति चाहे आप डीएपी के माध्यम से करें या एसएसपी के माध्यम के साथ अन्य फर्टिलाइज़र का यूज़ करके करें, एनपीके फर्टिलाइज़र के साथ सल्फर का प्रयोग करके करें, किसमें कितनी लागत आती है इस बात का आपको ध्यान रखना है। आपके पास कितना जल्दी अवेलेबल हो जाता है, कौन सा खाद कितनी मात्रा में देना है, इसके लिए भी हमने अपने चैनल पे अलग-अलग वीडियो बना रखे हैं। आप चाहे तो वहाँ जाकर भी देख सकते हैं कि एनपीके खाद कब डालें, डीएपी खाद कब डालें, एसएसपी के माध्यम से अपने खेत में पोषक तत्वों की पूर्ति कैसे करें। सभी जो आप अपने ये जो भी साधन है पहले से ही जुटाने होंगे और जब समय आए तो किसान साथियों समय पर उसकी बुआई कीजिए और दैनिक उसकी निगरानी रखना है आपकी फसल को। निश्चित रूप से उसकी जब आप दैनिक निगरानी रखेंगे तो उसमें आने वाले रोग, कीट वगैरह की जानकारी आपको प्राप्त होगी और आप उन्हें समय पे रोक पाएंगे। किसान साथियों, यदि समय पे कोई काम कर लिया जाए तो निश्चित रूप से वो लाभदायक होता है। यदि कीड़ों की संख्या बढ़ गई या रोग की संख्या बढ़ गई, उसके बाद आप ज़्यादा स्प्रे भी करते हैं तो निश्चित रूप से उसका फ़ायदा नहीं होता। हमारे मालवी भाषा में कहावत है कि थोड़े में तो कोई देता नहीं और फिर ज़्यादा देता है, यानी कि जो गन्ना होता है एक वो देता नहीं, वो बाद में उसका गुड़ निकाल कर सद देना पड़ता है, यानी कि बाद में लागत ज़्यादा आती है और उतना फ़ायदा भी नहीं होता है। तो किसान साथियों, इस प्रकार से तैयारी आपको करना है और निश्चित रूप से इस प्रकार से जब आप सजग और तैयार रहेंगे तो जो आपका जो बिजनेस है यानी कृषि, इसमें भी आप लाभ उठा पाएंगे। हालांकि किसान साथियों, जो मानसून का जोखिम है वो किसान भाइयों के साथ रहता है, क्योंकि भारतीय मानसून को कृषि के साथ जुआ कहा गया है। लेकिन सभी कुछ अपने अनुकूल हो जाए तो फिर खेती करने में मज़ा ही क्या, खास तो विपरीत परिस्थितियों में संघर्ष करने वाले को ही किसान कहते हैं। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आएगी और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अन्य दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान साथियों, ख्याल रखिए आप अपना परिवार का, पशुधन का। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।